अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके सामने एक नया लेस का डिज़ाइन लेके आई हूँ, जिसको मैं सिल्की थ्रेड से बना रही हूँ। इसको हम पैराशूट का धागा भी कहते हैं और इसको आप सिल्की थ्रेड भी कह सकते हैं और ये सिंगल लेयर यूज़ करूँगी। ये पैराशूट का धागा कहते हैं हमारे लोकल वेंडर्स इसको, इसलिए ये ए वन लेयर से ही डिज़ाइन बनेगा। इसके लिए हमें डबल या ट्रिपल लेयर्स करने की ज़रूरत नहीं होती। ये वन से ही हम अपना इजीली इसको कैरी कर सकते हैं। आप इसी डिज़ाइन को कॉटन थ्रेड से भी बना सकते हैं। आप देखिए कुछ इस तरह से है ये। कॉटन थ्रेड से भी बना सकते हैं तो तो भी बहुत खूबसूरत बनेगा। अगर आप सिल्की थ्रेड को कैरी नहीं कर सकते, सही से हैंडल नहीं कर पा रहे तो फिर आप कॉटन थ्रेड यूज़ कीजिएगा। काइंडली जिन लोगों ने अभी अभी ट्यून किया है, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक, कमेंट और शेयर भी किया कीजिए। थैंक यू. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का डिज़ाइन, जिसके लिए मैं नोट बनाऊंगी। सबसे पहले हम नॉट बना लेंगे और ये विदाउट एनी बेस रो ही हम डिज़ाइन बनाएंगे। फ़र्स्ट अटैम्प्ट में ही आप अपना डिज़ाइन कंप्लीट कर सकते हैं। इसके लिए किसी किस्म की बेस रो की ज़रूरत नहीं है। सो, सबसे पहले हम इसको अटैच करेंगे अपने फैब्रिक पे सिंगल क्रोशे की हेल्प से, कुछ इस तरह से। थ्री चेन लूँगी, one two three, three chain. और इस डिज़ाइन के लिए मैं 1.25 mm की हुक यूज़ कर रही हूँ, जिसको मैं रूटीन में यूज़ करती हूँ। कुछ व्यूवर्स मुझसे पूछते हैं कि हुक कौन सी यूज़ कर रही हैं आप, तो 1.25 mm की हुक यूज़ करूँगी। ये वाली जो वुडन बैक पे है, इस पे इस इसमें ये वाला साइज़ मैं लेती हूँ और इसी से बनता है मुझसे आसानी से। तो three chain plus single crochet के साथ बनाऊँगी मैं थ्री चेन। सिंगल क्रोशे करना है इसी के गैप के ऊपर, हमने इसको टाइट नहीं करना। Three chain, one two three and four, four time हमें सिंगल क्रोशे लेनी है थ्री चेन की स्पेसेस के साथ। तो फिर इसके बाद थ्री चेन बनानी है, one two and three. Three chain बनाने के बाद हमें इसको बैक साइड पे जाके डबल क्रोशे बनाना है, ये वाली स्पेस छोड़ते हुए सेंटर वाली स्पेस में। ये सेंटर वाली स्पेस में थ्री स्पेसेस बनाई है हमने फोर सिंगल क्रोशे की हेल्प से। तो ये सेंटर वाली स्पेस में हमने डबल क्रोशे बनाना है कुछ इस तरह से। प्लस फोर चेन का गैप लेना है, one two three four, four chain का गैप लेना है और इसी स्पेस में फिर से सिंगल डबल क्रोशे बनाना है।
कुछ इस तरह से थ्री चेन और फिर ये जो हमने फ़र्स्ट वाला गैप है, उसके फ़र्स्ट वाले सिंगल क्रोशे पे हम इसको सिंगल क्रोशे करना है। सिंगल क्रोशे पे ही सिंगल क्रोशे बनाना है। कुछ इस तरह से ये बैक साइड बनेगी। इसको थ्री चेन टू चेन बनाते हुए हमने वापस फ्रंट पे आ जाना है। ये हमारा स्पेस बनेगा, इसमें हमने अपना फ्लावर बनाना है। थ्री पेटल्स के साथ ये बनेगा पीकॉट के साथ। अच्छा टू चेन के साथ हम वापस फ्रंट पे आए हैं तो यहाँ पे मुझे फोर डबल क्रोशे बनाना है। ये जो फ़र्स्ट वाली स्पेस बनती है, वन डबल क्रोशे, कुछ इस तरह से फोर डबल क्रोशे बनाने के बाद two chain, one, two two chain को हम ये जो सेंटर वाली ये वाली स्पेस बनती है, इसके ऊपर हमने इसको सिंगल क्रोशे करना है। ये हमारी फ़र्स्ट पेटल बनेगी कुछ इस तरह से। साथ ही फिर से टू चेन बनानी है, one, two two chain plus three double crochet बनाना है। ये जो सेंटर वाली गैप है इसमें one double crochet, two double crochet and three double crochet. Three double crochet बनाने के बाद इसके ऊपर फोर चेन का पीकॉट बनाना है। One, two, three and four. Four chain का पीकॉट स्लिप स्टिच के साथ बनाना है कुछ इस तरह से। अगेन दूसरी साइड पे भी इसके थ्री डबल क्रोशे बनाना है। One double crochet, two, three and sorry three double crochet बनाने के बाद टू चेन लेनी है, टू चेन। और फिर जब हमने ये जो ये जो सेंटर वाली गैप है इसके ऊपर जो स्पेस बनी है इसके ऊपर ही हमने सिंगल क्रोशे बनाना है इसको यहाँ पे सिंगल क्रोशे। ये हमारा सेंटर वाला स्पेस बनेगा और ये साइड वाले पेटल्स हैं और सेंटर में हमारा पीकॉट के साथ फ्लावर बनेगा। नेक्स्ट इसमें भी हमें टू चेन बनाने के साथ one, two two chain plus four double crochet, one double crochet, two double crochet Three double crochet and four double crochet. Four double crochet complete करने के साथ two chain, one two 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 chain को फिनिश हो गया हमारा। तो ये वाला जो हमारा सिंगल क्रोशे वाली स्पेस है जिस पे हमारा ये फ्लावर फिनिश हो रहा है, तो हमने इसके ऊपर हमने इसको सिंगल क्रोशे करना है कुछ इस तरह से। उसके बाद हम सेट करेंगे अपने डिज़ाइन को कुछ इस तरह से। ये हमारा डिज़ाइन बनता है, बहुत खूबसूरत है, फ्लावर बनता है। अच्छा, इसको हमने सिंगल क्रोशे करने के साथ ही थ्री चेन और इसको हम अपने फैब्रिक पे अटैच कर देंगे सिंगल क्रोशे की हेल्प से। सिंगल क्रोशे की हेल्प से ये अटैच करने के बाद ये हमारा फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हमें मज़ीद नया फ्लावर बनाने के लिए फिर से बनाना है, स्टार्ट करना है। एक बार फिर से मैं बनाऊंगी सिंगल क्रोशे, थ्री चेन का गैप, सिंगल crochet, three chain का गैप, थ्री चेन और सिंगल क्रोशे। फोर टाइम हमें सिंगल क्रोशे चाहिए थ्री चेन के गैप के साथ, यानी कि थ्री टाइम स्पेसेस होनी चाहिए हमारे पास। इसको छोड़ वन, इसको छोड़ के इस वाली स्पेस को छोड़ के हमने यहाँ से काउंट करना है। थ्री स्पेसेस चाहिए, four single crochet, one two three four single crochet और इसके ऊपर जो थ्री स्पेसेस हैं। फिर हमने बनाना है साथ ही थ्री चेन। थ्री चेन बनाने के बाद इसको बैक पे आ जाना है। बैक पे आएंगे तो ये हमें कुछ इस तरह से नज़र आएंगी स्पेसेस। तो हमें हमारा फर्स्ट वाला गैप छोड़ने के बाद सेकंड जो सेंटर वाला गैप बनता है उसमें हमने डबल क्रोशे बनाना है। डबल क्रोशे बनाना है, उसके साथ हमने फोर चेन का गैप लेना है। One two three and four. Four chain का गैप लेने के बाद इसी स्पेस में इसी के साथ डबल क्रोशे फिर से बनाना है। और थ्री चेन के साथ थ्री चेन बनाया और ये वाला जो हमारा गैप है <clears throat> ये वाली स्पेस में हमने इसको सिंगल क्रोशे करना है। One and two, two chain लेते हुए हमने फ्रंट पे आ जाना है और हमने अपने डिज़ाइन को देखना है। ये हमारी स्पेसेस बनेंगी पेटल्स के लिए, तो इसमें हमने अपने पेटल्स बनाने हैं। Two chain plus four double crochet first वाले स्टेप में, वन टू ये हमारी फोर फोर डबल क्रोशे बनानी है हमने और फिर टू चेन बनानी है लास्ट पे, टू चेन और इसको हमने इस वाले गैप के ऊपर सिंगल क्रोशे करना है। कुछ इस तरह से टू चेन, फिर से नेक्स्ट वाले सेंटर वाले गैप में हमने पीकॉट के साथ थ्री डबल क्रोशे बनाते जाना है। One double crochet, two double crochet and three double crochet, three time double crochet, इसके ऊपर फोर चेन का picot, four chain slip stitch के साथ, फिर से three double crochet. And three, three double crochet के साथ इसको टू चेन के साथ फिनिश करना है, टू चेन, और ये वाला जो हमारे पास स्पेस है इसके ऊपर हमने इसको सिंगल क्रोशे करना है। कुछ इस तरह से ये बनेगा। और साथ ही हमने लास्ट थर्ड वाला पेटल भी बनाना है तो टू चेन के स्टार्ट के साथ two chain plus four double crochet यहाँ पे, one two three and four, four double crochet, two chain के साथ इसको फिनिश करना है। और ये जो हमारी लास्ट वाली सिंगल क्रोशे है इसी में हमने इसको सिंगल क्रोशे करना है, सिंगल क्रोशे। और फिनिश होने के बाद हम अपने फ्लावर को सेट करेंगे। आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत बनता है। अगर आप इसको कॉटन थ्रेड से बनाएंगे तो भी बहुत अच्छा बनेगा। अच्छा, इसको सिंगल क्रोशे करने के साथ ही हमने थ्री चेन बनानी है और फिर इसको सिंगल क्रोशे बनाना है। One two and three chain, three chain इसी के गैप के ऊपर हमने इसको सिंगल क्रोशे करना है। यहाँ पे हमारा फ्लावर का पूरा प्रोसेस ख़त्म हो जाता है और इससे आगे हम नया प्रोसेस शुरू करेंगे नए फ्लावर के लिए। इसी तरह हम अपने ये वाले गैप के साथ फ्लावर्स बनाते जाएंगे और अपनी लेंथ कंप्लीट कर लेंगे।
मैं आपको थोड़ी सी लेंथ बना के शो करती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। आप देख सकते हैं मैंने थोड़े से फ्लावर और भी कंप्लीट किए हैं और बहुत खूबसूरत बने हैं हमारा डिज़ाइन। बहुत ही आसानी से और मिनटों में बन जाता है ये डिज़ाइन और इसमें हमें किसी किस्म की बेस रो की भी ज़रूरत नहीं होती। आई होप आज का डिज़ाइन आपको समझ में आया होगा और ख़ूबसूरत भी बना है अच्छा भी लगा होगा। और इसी डिज़ाइन को आप कॉटन थ्रेड से ज़रूर बनाइएगा और मुझसे ज़रूर शेयर कीजिएगा कि कैसा बना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी नए डिज़ाइन के साथ। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।